नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। रूस और यूक्रेन में युद्ध के 50 दिन हो चुके हैं। कोई भी पक्ष झुकने को तैयार नहीं है। जो वार्ता चल रही थी वो वार्ता टूट गई है। लेकिन इसी बीच बड़ी खबर आ रही है कि काला सागर से यूक्रेन की ज़मीन पर मिसाइलों की बारिश कर रहा रूस का सबसे बड़ा युद्धपोत मोस्कोवा मिसाइल क्रूजर तबाह हो गया है। यूक्रेन ने विस्फोट करके उसको ख़त्म कर दिया है। यूक्रेन का दावा है कि उसने नेप्च्यून मिसाइल का इस्तेमाल करके इस युद्धपोत को आग के शोले में बदल दिया, जबकि रूस दावा कर रहा है कि किलर मिसाइलों से लदे इस युद्धपोत के गोला बारूद में आग लग जाने की वजह से इसमें धमाका हुआ है। रूस ने अपने सभी सैनिकों को युद्धपोत से निकाल लिया है। कई रिपोर्ट में इसके डूबने की भी खबरें हैं, लेकिन अभी इस बात की पुष्टि नहीं हो पा रही है। रूसी युद्धपोत की आग से घिरे होने की तस्वीरें सामने आई है। रूस कह रहा है कि युद्धपोत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। यूक्रेन पर रूसी सेना के हमले का ये पचासवां दिन है और युद्धपोत के नुकसान से रूसी सेना को बहुत बड़ा झटका लगा है। यूक्रेन के ओडेसा प्रांत के गवर्नर ने दावा किया है कि रूसी युद्धपोत को मिसाइल हमले में तबाह किया गया है। उन्होंने कोई साक्ष्य नहीं दिया, जबकि रूस के रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि युद्धपोत को खाली कराकर अग्निकांड की जांच की जा रही है। यानी कि दोनों पक्ष इस बात को मान रहे हैं कि जो युद्धपोत है वो नेस्त नाबूद हो गया है, उसमें धमाका हुआ है। अंतर सिर्फ इतना ही है कि रूस दावा कर रहा है कि गोला बारूद में धमाके की वजह से ये घटना हुई, और जबकि यूक्रेन कह रहा है कि हमने उसे तबाह कर दिया है। रूस का मोस्कोवा युद्धपोत 600 फुट लंबा और 12,500 टन का गाइडेड मिसाइल क्रूजर है। इसे सबसे पहले साल उन्नीस सौ उनासी में लॉन्च किया गया था। ये बहुत तेज़ी से जल रहा है। समुद्र में तूफानी मौसम की वजह से अभी पता नहीं चल पाया है कि इसमें आखिरकार अभी कितना और समय लगेगा। इस युद्धपोत पर चालक दल के 510 सदस्य थे। क्या हुआ अभी ये एग्जैक्ट पता करने की कोशिश की जा रही है। इससे पहले ब्रिटेन ने कहा था कि वो यूक्रेन को एंटी शिप मिसाइल देगा। रूस का कहना है कि यह युद्धपोत 16 एंटी शिप वुल्कान क्रूज मिसाइलों से लैस है। इससे पहले एक रूसी रिटायर्ड एडमिरल ने इसे काला सागर में सबसे महत्वपूर्ण युद्धपोत करार दिया था। यूक्रेन ने कहा है कि इस हमले में कई रूसी सैनिक भी मारे गए हैं और यदि ये घटना जैसी कि, जैसा कि दावा किया जा रहा है सही निकलती है तो अब तक का रूस का सबसे बड़ा नुकसान है। उसने ये उम्मीद नहीं की होगी कि मिसाइलों की बारिश कर रूस का इतना बड़ा नुकसान यूक्रेन कर सकता है। इसे इसको लेकर के अपडेट मिलेगा, आपसे साझा करेंगे। रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।